और बच्चा लोग कैसे हो दिवाली आ रही है इस वक्त हम बहुत सारी सफाईयां करेंगे काफी सारी चीज़े अरेंज करेंगे कुछ मीठा बनाएंगे कुछ नमकीन बनाएंगे तो मेरे साथ बने रहे हैं इस किचिन में हा तो बच्चों फ्रिज की सफाई तो होई गई होगी आपने फ्रिज की सफाई कैसे करते हैं वो वीडियो आपने देखा होगा अब करते हैं फ्रिज को अरेंज फ्रिज हर घर में होता है समान कई सारा होता है और यह फ्रिज का ही काम है कि हमारे काफी सारे किचिन के समान को वो इस्टोर करके अच्छे से रखता है, तो सबसे पहली जो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी, कि फ्रिज को एक तो साफ रखें, और फ्रिज को विंडो के साइड रखें, या ऐसी जगा पर रखें, कि एटलीस उसे थोड़ी बहुत हवा मिलती रहे, अब यहाँ पर लेते हैं सबसे पहले फ्रिजर को, कुछ बॉक्सिस लीजे, कुछ बकिट्स लीजे, और ऐसे समान रखें कि आपका सारा समान ज़्यादा आ जाए, यहाँ फ्रिजर के ऊपर जो छोटा सा जगा बना हुआ है, वहाँ पर रखती हूँ मैं आईस क्रीम और साइड से आईस जमाती हूँ, अब मैं यहाँ दिखा रही हूँ आपको इन बकिट्स में मैं छोटी-छोटी चीजें क्या रख रही हूँ, यहाँ मैंने रखे हैं छोले, जो सफेद मटर अक्सर किचिन में खराब हो जाते हैं, यह है फुटना जो किचिन में खराब हो जाता है, उड़त की दाल साबुत इसमें कीड़ा लग जाता है, जो चीजें मुझे रिस्क वाली लगते हैं, उन्हें मैं फ्रीजर में ही रखती हूँ, यह है फलारी आटा, जो हमें रोज यूज नहीं होता, यह हैं डेट्स, पिंड खजूर, यह हैं वो चीजें, जो हम लोग चैरी, पाइनापिल, ऐसे डब्बे जब खोलते हैं, तो तीन दिन से ज़्यादा यह नहीं रख सकते, जल्दी से ही खराब हो जाते हैं, और हमें थोड़ा-थोड़ा ही किचिन में यूज होता है, मैं क्या करती हूँ, जब भी टिन खोलती हूँ, इन्हें अपने एक डब्बे में डालकर फ्रीजर में रख देती हूँ, जिससे मेरे दो मैने, तीन मैने तक यह बहुत ही वड़िया स्टोर हो जाते हैं, जब मर्जी आती है, एक गंटा पहले निकाल कर उसे सॉफ्ट कर लेती हूँ, और उसे किचिन में यूज करती हूँ, इसी तरीके से मैं पाइनेपिल का भी टिन ऐसे ही खोल कर डबे में रखती हूँ, यहाँ देखिए, बॉक्स में मैंने क्या रखा है, कुछ ड्राइ फ्रूट ऐसा, जैसे किश्मिश, या चैरी, कुछ ऐसी चीजें होती हैं, ड्राइ, यह मुनक का, यह है खस-खस, जो खराब नहों, वो मैं इस बॉक्सों में रखती हूँ, यहाँ रख रही हूँ, मैं बड़े बॉक्स में आम, यह देखिए, एक गंटा पहले मैंने निकाल के रखा है, कितना सौफ्ट है, और बिना मौसम का आम, इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाती है, जब मन करें, आम की आईस क्रीम बनाओ, यह मैंगो शेक बनाओ, बह साइट से रखें, मैंने ड्राय वाले अनियन, जो मुझे बिर्यानी वगर में बहुत काम आते हैं, और जल्दी से कभी सबजी बनानी हो, उसमें भी मुझे बहुत यूज होते हैं, यहाँ पर मैं पीनेट रखती हूँ, यहाँ पर कुछ ड्राय फ्रूट्स रखती हूँ, जैसे पिष्टा और अक्रोट जल्दी खराब होता है, सामने मैंने पीजा चीज रखता है, जो काफी सारी मातरा में आ गया है, यहाँ पर अभी खाली जगा है, तो मैंने यहाँ पर आइस रखती है, अब आती है बारी यहाँ पर दूद की, दूद अकसर हम लाते हैं, और ठेंडा करके फ्रिज में रखते हैं, जिसमें मलाई जम जाती है, लेकिन जो पहले वाला दूद पतीला होता है, उसे हम कैसे रखें, उसके लिए मेरी आदत यही है, कि दूद की मलाई निकाल कर मैं यहाँ पर बॉक्स में रखती हूँ, और जो बाकी बचा दूद में बॉ बॉटिल वाला वो हमें चाय और दूद के काम में आ जाता है, फ्रिज के जो शेल्फ हैं साफ हो गए हैं, यहाँ पर मैंने मैट्स बिचा दिये हैं, मैट्स को साफ करना बहुत ही ईजी हो जाता है, तो इसे हमेशा रखने चाहिए मैट्स के उपर, यह देखिए पतीले को स इस तरफ से रखा है, यह मैंने बटर रखा हुआ है उपर, यहाँ पर मैंने कुछ चीज स्प्राइड या जो बच्चे खाते हैं, वो चीज स्लाइस बगर वो मैं यहाँ पर रखती हूँ, अब बारी आती है सबजियों की, सबजियां हम बहुत सारी रखते हैं, मैं तो खा इन बॉक्स का डिवाइडर हटा दीजे, इस बॉक्स में पूरी सबजियां डाल दीजे, अब यह डिवाइडर डालने से फाइदा यह हो जाता है, यहाँ देखिए, एक में मैंने अध्रक डाली है, एक में नीबू, और इसमें रखा है मैंने बहुत सारा धनिया, और यह ब इसको फाड के आप इसके अंदर रख दीजे और लपेट लीजे, पेपर में छे मैंने से मंगवा नहीं रही हूँ, तो इस तरीके से मुझे बहुत इजी हो जाता है, यह देखिए, खुब सारा पुदीना, काफी दिनों से आठ दिन भी रखेंगे, आपका पुदीना कभी खराब नहीं होगा, धनिया खराब नहीं होगा, इसी मैं बैक्स में रखती हूँ, यह थोड़ा सा मेरे पास मीठा नीम, जिसे कड़ी पत्ता कहते हैं, वो भी मैं साइट से रख रहे हूँ, अब देखिए, एक ही बॉक्स में धनिया, पुदीना, कड़ी पत्ता, नीबू और अद्रक आ गया है, अब यह देखिए, दूसरा बॉक्स, इसका मैंने एक डिवाइडर निकाल दिया है, क्योंकि टमाटर मेरे पास जादा थे, तो यहां मैंने रख दिया टमाटर, इसमें रखा है हरी मिर्च, और भी जगह है, कुछ और भी रख सकती हूँ, खूप सार बहुत सारी चीज़ें आप काट के रख सकते हूँ, मुझे बहुत इजी हो जाता है इस तरीके से, सब कुछ मुझे पता होता है, और यह जो डिवाइडर है, अक्सर मैं गोबी को काट के इस तरीके से रखती हूँ, जिससे ज़्यादा जगह नहीं गिरती है, और मुझे ग बहुत सारी जगह नहीं हो भी रख रही हूँ, यहां पर देखिए चटनी, फ्रिज में मैं हमेशा मीठी चटनी, खटी चटनी रखती हूँ, और इस तरीके से जार में रखती हूँ, जिससे फैलने से भी बचता है, और काफी दिनों तक स्टोर हो जाती है, यहां देखिए एक बड़े से जार में मैं आधा एक किलो करीब लसन को छिलवा कर उसमें नमक, थोड़ा सा विनेगर और बहुत सारा पानी डाल कर रख देती हूँ, जिससे लसन काफी फ्रेश रहती है और मेरा काम बड़ा असान हो जाता है किचिन का, इसे एर टाइट जार में रख देती नीचे ली सामने देख जाए कि आज फ्रेश में कौन सी मिठाई रख यहां मैंने सबजियां रखना है जो नीचे वाले शेल्फ में यह जाली वाले जो वैक्स होते हैं, इससे हमें सबजियां पता भी चलती हैं कौन सी सबजियां और बड़ी असानी हो जाती है, तो मैं हमे यह जगा बचती है, यहां पर मैं कुछ टेटरा पैक, क्रीम या कुछ ऐसे प्रोडेक्ट रखती हूँ जो मुझे यूज़ होते हैं, इस बॉक्स में मैं पूरा फ्रूट रखती हूँ जो मुझे फ्रिज में रखना होता है, यहां देखिये काफी सारी स्पेस है, आपको मुझे जगा बसती है, तो कुछ मेरे पास अमेरी कलर हैं, जो फॉंडेन वगर में यूज़ होते हैं, वो मैंने रखे हुए हैं, यहां मैंने केसर, वैनिला एसेंस और केवडा एसेंस वगर रखा है, जो मुझे एजिली मिल जाता है, यह ब्ल्यू बॉक्स में मैंने रखा है, अभी गुलाब जामुन का प्री मिक्स, कई प्री मिक्स में रखती हूँ, कई प्री मिक्स में फ्रिज के बाहर रखती हूँ, यह नीचे वाले साइड में पीनट बटर, और यहां मैंने रखा है, चीज जो मैंने ड्राइ करके रखा हुआ है, इस तरफ साइड में मैंने मेयोनी, मिल्क मेड, जैम, आरिगेनो, चिली फ्लेक्स, इस टाइब के समान रखती हूँ यहाँ पर ब्रेड है, अभी भी काफी जगह है, कोको पाउडर या चॉकलेट सॉस कुछ रखनी हो, वो भी मैं रख देती हूँ नीचे वाले शेल्फ में मैं रख रहे हूँ कुछ शर्बत, कुछ कश्मीडी लाल मिर्च पाउडर जगह है, तो मैंने कुछ अचारें जो पुराने साल की पड़ी हैं, इस तरीक से काफी समान आ जाता है, यह देखिए, पिस्ते की कतरन रखी हुई है, यह रखी है मैंने कलर प्रिज में बहुत ही अराम सेफली पड़ी रहती हैं फ्रिज में, दही के उपर मैंने रख दिया है घुथा हुआ आटा, यहां भी देखिए, काफी सारी स्पेस है, समान व्यवस्तित रखने से बहुत सारी जगह बचती है, यह स्टील के बॉक्स में मैं हमेशा मेथी, बत जल्दी बनाना हो, पनीर की सबजी, कोई भी सबजी, तो उसे हम बहुत ही अराम से बना सकते हैं, बिना प्याज की भी रखती हूँ और प्याज वाली भी रखती हैं, इन दोनों का वीडियो मैंने बना रखा है, कि ग्रेवी हम कैसे स्टोर करें काफी दिनों तक, तो ग्रे प्याज और सूखा लसन रख देती हूँ, और उसके उपर आलू, कचालू, अर्भी वगर ऐसी चीजें रख देती हूँ, और सबसे उपर मैं वह वाला फ्रूट रखती हूँ, जो फ्रूट मैं फ्रिज में नहीं रखना चाहती हूँ, अब देखिए, खूब सारा समान हमन करते भी रही है, ऐसे क्या होगा, आपकी फ्रिज में कभी भी स्मेल नहीं आएगी, और फ्रिज को साफ करते रही है, आपको ये मेरी ट्रिक कैसी लगी, मुझे कॉमेंट करके जरूर बताइए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजे, ज्यादा से ज्यादा शेयर क कीजे, फ्रेंड्स और फैमिली को इस चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी न कीजे